Hi friends, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं India C women's versus India D women के बीच में जो अगला टी ट्वेंटी का मैच होने वाला है senior women's T twenty challengers trophy का। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन सा प्लेयर आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आएंगे, दोस्तों कौन सा प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलने वाली है, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर ले। दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, दोस्तों इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको जरा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। दोस्तों यहाँ पे ना आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ना ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो। अभी तो हम लोग टीम बनाएंगे ही, लेकिन हो सकता है कि एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस अगर चेंज होता है तो ऐसा स्थिति में आपको फाइनल टीम इसी ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा। तो एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं दोस्तों पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों ये जो मैच रहने वाला है चार तीस में ये मैच आपको देखने को मिलेगा। शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम रायपुर में ये मुकाबला होने वाला है और यहाँ का पिच कंडीशन लगभग एक सौ साठ के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों बैलेंस पिच है, कुछ बैट्समैन है जो कि अच्छा यहाँ पे दोस्तों रन्स बना रहा है अभी जिस प्रकार मैचेस हुआ है, और कुछ बॉलर्स भी अच्छा यहाँ पे दोस्तों विकेट्स निकाले। मैं सारे नाम आगे आपके शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों यहाँ पे इंडिया सी ओमेन के टीम के बारे में। इन्होंने एक मैच खेल चुका है दोस्तों इंडिया सी के इंडिया, इंडिया ए के खिलाफ, इंडिया ए ओमेन के खिलाफ, जहां पे एक सौ साठ का टारगेट इनको मिला था, जो कि इंडिया सी ओमेन्स की टीम जो है दोस्तों अभी तक एक सौ छब्बीस तक ही चेस कर पाया था यहाँ पे। और पहला ही मुकाबला जो है इंडिया सी ओमेन्स की टीम लॉस करते हुए आ रही है। लेकिन वहीं इंडिया डी का रिकॉर्ड देखते हैं तो इंडिया डी के टीम पहला मुकाबला जो कि इंडिया बी के खिलाफ हुआ था, अस्सी का टारगेट इनको मात्र मिला था दस ओवर दो गेंदों पे, जो कि इंडिया डी के टीम इस रन को आसानी से चेस कर ली। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इंडिया डी के टीम विन करते हुए आ रही है एक मैच और इंडिया सी वोमेन्स की टीम एक मैच लॉस करते हुए आ रही है। चलिए बैटिंग ऑर्डर पे फोकस करते हैं। यहाँ पे किरण आपको ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, ये यहाँ पे किरण आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे इंडिया सी वोमेन की टीम के तरफ से। यहाँ पे दोस्तों दस रन स्कोर किए दोस्तों लास्ट मैच के अंदर, ठीक है। बाकी अगर आप देखेंगे शेविनी मेघना के रिकॉर्ड जो कि ये ओपन करने के लिए सात रन बनाई थी, ओपन करने के लिए आई थी। ये दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन है इंडिया सी वोमेन की टीम की तरफ से।
बाकी दोस्तों फर्स्ट राउंड पे खेलते प्रिया पुनिया खेलने के लिए आई थी, जो कि पांच रन बनाई हुई दोस्तों। ये स्टार्टिंग के ये तीन प्लेयर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और बैटिंग ऑर्डर लगभग आपको सेम देखने को मिलेगा। सिमरन शेख सेकंड डाउन पे खेलते हुए अट्ठारह रन स्कोर की है, तो ये चार प्लेयर जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों बैटिंग सेक्शन से, ठीक है। बाकी अगर आप देखेंगे पूजा का रिकॉर्ड टीम के कैप्टन रहने वाले है, थर्ड डाउन पे खेलते हुए 61 रन स्कोर किए, चार ओवर का बॉलिंग की थी लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। लेकिन ध्यान रखना मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, बॉलिंग भी आपको चार ओवर फिक्स की करते हुए दिखेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी आप पूजा को ट्राई कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहने वाली है। बाकी यहाँ पे पतन का रिकॉर्ड चार नंबर पे खेलने के लिए आते हैं दोस्तों, यहाँ पे चार रन स्कोर किए, चार ओवर का गेंदबाजी में ये फ्लॉप रही थी, लेकिन ध्यान रखना मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन बॉलिंग जो है दोस्तों कंफर्म है कि आपको चार ओवर करते हुए दिख जाएंगे इंडिया सी ओमेन की टीम की तरफ से। मेरे हिसाब से दो प्लेयर को मिस नहीं करना है आपको, क्योंकि मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग भी करेंगे, अगर बैटिंग से फ्लॉप रहती है बाय the way तो चार ओवर तक बॉलिंग भी करेंगे दोस्तों, मे भी एक दो विकेट्स भी निकाल ले, तो आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन स्टार्टिंग के तीन प्लेयर को ट्राई करना ही है। यानी पांच खिलाड़ी इधर फिक्स हो गया। बाकी ऋचा घोष पांच नंबर पे खेलने के लिए आई थी, चार रन बनाई थी लास्ट मैच के अंदर। वहीं अगर आप देखेंगे सरायना गोडवाल का रिकॉर्ड दोस्तों, चार ओवर का गेंदबाजी की, कोई विकेट नहीं मिला। राशि ये दोस्तों यहाँ पे चार ओवर का बॉलिंग ये भी की, यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन कोई विकेट यहाँ पे निकाल नहीं पाई दोस्तों। चार ओवर का बॉलिंग में लास्ट मैच के अंदर एक विकेट सॉरी यहाँ पे निकाली हुई देख सकते हैं, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं एज ए बॉलर, बढ़िया गेंदबाजी करती है। कोमल ये दोस्तों यहाँ पे तीन ओवर का गेंदबाजी किया, तीन ओवर का गेंदबाजी में विकेट इनको नहीं मिला, लेकिन वह अंजलि सिंह का रिकॉर्ड सात नंबर पे खेलने के लिए आई थी, दस रन स्कोर किए, दो ओवर का गेंदबाजी में फ्लॉप रही थी, लेफ्ट आर्म बैटिंग करते हुए देखेंगे। अब बेंचेस में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों मिदावाला मन, मन यहाँ पे ममन था और यहाँ पे दोस्तों अजीमा और यहाँ पे लास्ट जो प्लेयर रहने वाले कीर्ति जेम्स, ये तीन प्लेयर्स आपको दोस्तों बेंचेस में आज नजर आएंगे इंडिया सी ओमेन के टीम की तरफ से। लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलने वाला है, लेकिन इंडिया डी ओमेन का टीम की तरफ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जैशी अख्तर ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, 56 रन स्कोर की है, ओपन करते हुए नजर आएंगी। बाकी यहाँ पे देखेंगे यस्तिका भाटिया का रिकॉर्ड, तो ये भी ओपन करते हुए बाईस रन स्कोर किए। दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन है इंडिया डी वोमेन्स की टीम की तरफ से, ठीक है। इन दोनों बैट्समैन को अपनी टीम के अंदर ट्राई करना होगा आपको, जो कि आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, अच्छे फॉर्म पे भी है, इन दोनों को ट्राई करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जमिया के रिकॉर्ड जो कि यहाँ पे अभी तक बैटिंग बॉलिंग करते हुए नजर नहीं आया, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन वह डेलियन का रिकॉर्ड जो कि दो ओवर का बॉलिंग करते हुए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एक विकेट निकाले हुए, राइट हैंड बैटिंग करेंगे दोस्तों। यहाँ पे तीनों के तीनों बैट्समैन यहाँ पे राइट हैंड बैटिंग करती है, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे इश्तेका जो है यस्तिका भाटिया जो कि लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हुए सिर्फ और सिर्फ दिखेंगे भाई। बाकी यहाँ पे देखेंगे शिखा पांडे का रिकॉर्ड दोस्तों, ये जो प्लेयर है ये तीन ओवर का गेंदबाजी में एक विकेट निकाली हुई है। रेणुका सिंह चार ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले दोस्तों, ये भी आपको कंफर्म है कि चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगी। राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है, आप इनको एज ए बॉलर ट्राई कर सकते हो, जो बॉलिंग कंफर्म आपको चार ओवर करते हुए दिखेंगी। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सुषमा वर्मा को ड्रॉप करेंगे, बैटिंग बॉलिंग नहीं की, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। राजेश्वरी का रिकॉर्ड, राजेश्वरी गायकवाड़ चार ओवर का बॉलिंग में तीन विकेट निकाले हुए दोस्तों, ये भी आपको कन्फर्म है कि चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। आप इनको एज ए बॉलर ले सकते हो। बढ़िया विकेट्स निकाले लास्ट मैच के अंदर। डेथ ओवर गेंदबाज है तो इनको भी ट्राई करना है आपको। अश्विनी कुमारी को ड्रॉप करेंगे। कनिका वजह जो कि दो ओवर का बॉलिंग में एक विकेट निकाली हुई है। बाकी स्नेह राणा जो कि चार ओवर का बॉलिंग में दो विकेट निकाले दोस्तों, ये भी काफी बढ़िया गेंदबाजी करती है। दोनों के दोनों गेंदबाज टीम के इंपॉर्टेंट गेंदबाज है, साथ में साथ रेणुका सिंह भी शामिल है। ये तीनों गेंदबाज आपको दोस्तों डेथ ओवर के साथ साथ आपको स्टार्टिंग ओवर पे पावर प्ले के दौरान भी आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगी। बाकी बेंचेस में दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे अपर्णा मंडल, प्रियंका, यहाँ पे दोस्तों श्रद्धा, ये तीन प्लेयर्स है जो कि आपको बेंचेस में नजर आएंगे इंडिया डी वोमेन के टीम की तरफ से। बाकी लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर आपको देखने को मिलने वाला है दोस्तों। तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग प्लेयर्स को ले सकते हैं आप। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो बैटिंग ऑर्डर देखने को आपको मिला है लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो इसमें से जो भी आपको बेटर लग रहा है प्लेयर्स का फॉर्म के अकॉर्डिंग प्लेयर्स को सिलेक्ट कर सकते हो अपनी टीम के अंदर। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है अभी, तो एक बार आप टीम देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। दोस्तों यहाँ पे ऋचा घोष को ट्राई करेंगे। टीम के आपको चार से पांच नंबर पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगी। लास्ट मैच के अंदर पांच नंबर पे खेलने के लिए आई थी दोस्तों, चार रन स्कोर किए। लेकिन ध्यान रखना कि विकेट कीपरिंग भी करती है दोस्तों इंडिया सी ओमेन के टीम की तरफ से, और इस वजह से मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ। देखो एस वर्मा जो है ना दोस्तों अभी तक बैटिंग बॉलिंग नहीं किया है। इनका पॉइंट्स जो आप देख रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ विकेट कीपरिंग से पॉइंट्स ली हुई है। बात बाकी ध्यान रखना आर घोष जो है बैटिंग भी करते हुए दिखेंगे मिडिल ओवर मिडिल ओवर पे, मिडिल यहाँ पे दोस्तों मिडिल ऑर्डर पे। लेकिन ऐश वर्मा का दोस्तों कोई अभी पता नाम पता नहीं है, बहुत लेट बैटिंग करेंगी, इस वजह से मैं कहूंगा आप ऐश वर्मा को फिलहाल अवॉइड ही करना, आर घोष ज्यादा बेटर रहेंगे, ठीक है। बैटिंग में दोस्तों मैंने तीन बैट्समैन को लिया हुआ है। यहाँ पे दोस्तों एस मेघाना बेस्ट रहेगी इंडिया सी इंडिया सी वोमेन के टीम की तरफ से। ये टीम के ओपनर बैट्समैन है, तो इनको जरूर से जरूर ट्राई करना है आपको अपने टीम के अंदर। तो दोस्तों मैं अगर वाई भेटिया को मैंने लिया हुआ है इंडिया डी डी वोमेन के टीम की तरफ से, ये टीम के ओपन करती है, लास्ट मैच के अंदर बाईस रन स्कोर किए, ठीक है। तो इन दोनों को मैं ट्राई करूंगा। बाकी जैसे अख्तर ये भी दोस्तों ओपन करने के लिए आए थे, फिफ्टी रन स्कोर किए। तो दो खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले आपके लिए इंडिया डी वोमेन की टीम की तरफ से। देखो मैंने यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे इनको यहाँ पे जेमिया को फिलहाल ड्रॉप किया हुआ है, लास्ट मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग नहीं की है, मैं फिलहाल इनको ड्रॉप करता हूं। लेकिन आपके पास दोस्तों कुछ ऑप्शन है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे किरण को मैंने ड्रॉप किया है, लेकिन ध्यान रखना ओपन करने के लिए आएगी। लास्ट मैच के अंदर दस रन इन्होंने स्कोर किए, लेकिन अगर आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। बाकी मैंने यहाँ पे प्रिया पुनिया को ड्रॉप किया है, ये फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों, पांच रन बनाई थी लास्ट मैच के अंदर, इंपॉर्टेंट है, अगर आप चाहें तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है, अच्छा चॉइस है। सिमरन शेख को मैंने ड्रॉप किया हुआ है, सेकंड राउंड पे खेलते हुए अट्ठारह रन स्कोर किया है। तो ये कुछ विकल्प है आपके सामने बैटिंग सेक्शन में, अगर आप चाहें तो ले सकते हैं। ऑलराउंडर में मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से इंडिया सी वोमेन के टीम की तरफ से मैंने दोस्तों एक ही प्लेयर को लिया, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। बाकी एस पांडे यहाँ पे दोस्तों इंडिया डी के टीम की तरफ से मैंने तीन और प्लेयर को लिया हुआ है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से काफी बढ़िया रिकॉर्ड्स है, और इस वजह से मैं इन तीनों के साथ जा रहा हूँ। बॉलिंग में तीन बॉलर, जिसमें से R Gaekwad, R Singh high important है दोस्तों, और यहाँ पे इंडिया सी वोमेन के टीम की तरफ से मैं इनको भी ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहें दोस्तों तो यहाँ पे के ओझा को ट्राई कर सकते हैं, ये भी एक अच्छा चॉइस है।
बाकी टीम पर भी आप मेरा देख सकते हैं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इन दोनों को ट्राई करूंगा अपनी टीम के अंदर, जो बल्लेबाजी के साथ साथ आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। हालांकि ये टीम के ओपन करती है, अच्छा खेली है लास्ट मैच के अंदर, इस वजह से मैं ले रहा हूँ, ठीक है। तो अभी इस टीम को आप लोग सेव कर लो, लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस चेंज होता है तो मैं आपको फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching.